मुरादाबाद के बिलारी नगर के शाहबाद रोड पर महाराणा प्रताप चौक के निकट रविवार की देर रात्रि एक ऑटोमोबाइल वर्कशॉप में पटाखे की चिंगारी गिरने से आग लग गई। इस दौरान तीन कार जलने के अलावा वर्कशॉप में रखा अन्य कीमती सामान भी जल गया। ऑटोमोबाइल स्वामी ने घटना की रिपोर्ट दर्ज करके बिलारी पुलिस को तहरीर दे दी है। नगर के मोहल्ला शांतिपुर निवासी नितिन जैन की शाहबाद रोड पर जैन ऑटोमोबाइल के नाम से वर्कशॉप है। इस वर्कशॉप में अक्सर मरम्मत के लिए आने वाली कार खड़ी रहती है। रविवार शाम ऑटोमोबाइल स्वामी अपनी दुकान और वर्कशॉप को बंद करके अपने घर चले गए थे। देर रात लगभग साढ़े आठ बजे आसपास इलाके में हुई दिवाली की आतिशबाजी के दौरान जलते हुए पटाखे के चिंगारी छत पर पड़ी टीन के खाली स्थान में होकर वर्कशॉप में जा गिरी और वर्कशॉप में आग लग गई। सूचना मिलते ही कोतवाली पुलिस और अग्निशमन विभाग के कर्मचारी आग बुझाने के लिए मौके पर पहुंच गए। उन्होंने मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया। ऑटोमोबाइल स्वामी नितिन जैन की ओर से कोतवाली में तहरीर दे दी गई है और कहा गया है कि उसके बेटे यश जैन के मोबाइल पर वर्कशॉप में आग लगने की सूचना मिली। कोतवाली पुलिस के माध्यम से अग्निशमन विभाग की टीम के तत्काल मौके पर आने से आग पर काबू पा लिया गया। नितिन जैन के अनुसार इस घटना में ह्युंडई सेंट्रो, मारुति इको और ह्युंडई वेरना तीन कार पूरी तरह से जल गई तथा ऑडी क्यू और मारुति सुपर कैरी आग के लपटों से झुलस गई। ऑटोमोबाइल स्वामी ने लगभग पंद्रह लाख रुपए का अनुमानित नुकसान होना बताया है।